Hello coaching campus news. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के नॉन कॉलेज वुमेन एजुकेशन बोर्ड यानी कि एनसीवेब के 2022 और 23 सेशन के जो है पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के रजिस्ट्रेशन फॉर्म रिलीज किए जाने के बाद अब जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का भी जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म रिलीज कर दिया गया है। तो आपको कैसे रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना है आज हम ये बताने वाले हैं। साथ में जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करने की लास्ट डेट क्या है हम ये भी बताएंगे। साथ में जो है एनसीवेब जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में कौन कौन से कोर्सेज करवाती है जिसमें आप जो है अप्लाई कर सकते हो, तो इसके ऊपर में भी चर्चा करेंगे। तो पूरे डिटेल में आज हम एनसीवेब के जो है यूजी और पीजी एडमिशन प्रोसेस को लेकर चर्चा करने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DU NCWEB से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के non college women education board यानी कि एनसीवेब के 2022 और 23 सेशन के जो है पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के बाद अब जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का भी जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है रिलीज़ कर दिया गया है। तो आपको एनसीवेब के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि N C web dot D U dot A C dot in है, इस पर जाके फिलअप कर सकते हो, या फिर जो है डी यू के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि D U dot A C dot in है, इस पर आके जो है फिलअप कर सकते हो। तो डी यू के ऑफिशियल वेबसाइट से अगर आप फिलअप कर रहे हो तो यहाँ पे आना है और यहाँ पे आके स्टडी एट डी यू आपको दिख रहा होगा सामने, तो इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पोर्टल जो है खुल के आता है जिसमें एडमिशन 2022 और 23 आपको दिख रहा होगा, तो इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो एक सामने और भी जो है नया पोर्टल खुलेगा और यहाँ पे एडमिशन 2022-23 दिख रहा होगा, registration to N C web, N C web admission dot U O D dot A C dot in है। इस पर जाके भी जो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो है 25 जून, जून को रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किया गया है और इसकी लास्ट डेट है 25 जुलाई तक। तो इससे ये जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का है। बाकी जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज जो है एनसीवेब में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो जो है 30 जून तक जो है अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हो। तो ये तो रहा आपका जो है रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट की। बाकी कैसे आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो इसी के नीचे आपको आ जाना है रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन में। तो यहाँ पे देख सकते हो registration to N C web, N C web admission dot U O D dot A C dot in है। तो इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है देख सकते हो N C web U G admission आपके सामने जो है नया पोर्टल खुल के आ चुका है। तो आपको जो है एडमिशन से पहले आपको जो है कुछ चीज़ जो है ध्यान रखना है, जो कि यहाँ पे बताया गया है कि आपके पास में कुछ वैलिड जो है डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, जिसमें अगर आप किसी कैटेगरी से आते हैं तो उसका डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, आपके पास में एक पासपोर्ट साइज जो है फ़ोटो होना चाहिए, उसके पास जो है आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, तो टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, सबका फोटो कॉपी जो है आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन से पहले जो है ज़रूर रख ले। उसके बाद जो है न्यू रजिस्ट्रेशन, यानी कि आप जो है न्यू छात्र हैं तो आपको जो है न्यू रजिस्ट्रेशन पे जो है आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है देख लो यहाँ पे जो है कि पहले तो ट्वेल्थ का मार्कशीट होना चाहिए और एक जो है ईमेल आईडी एक्टिव होना चाहिए और फ़ोन नंबर जिसका आप जो है रजिस्ट्रेशन के लिए जो है यूज करोगे, तो इसका ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन का जो है यहाँ पे देख सकते हो registration for the admission to non college women education board यानी कि एनसीवेब यूजी कोर्सेज 2022।
उसके बाद जो हम पीजी कोर्सेज पे भी जो है एक बार बताएंगे। तो यहाँ पे जो है देख सकते हो एप्लीकेशन अप्लीकेंट फुल नाम, यहाँ पे जो है ट्वेल्थ में जो मार्क्स है उसी के हिसाब से आपको जो है यहाँ पे एप्लीकेशन फिलअप करना है। उसके बाद जो है आपको यूजर नेम जो है यहाँ पे करना होगा, ईमेल आईडी यहाँ पे डालना है। उसके बाद जो है री ईमेल आईडी आपको डालना है, पासवर्ड आपको क्रिएट करना है, री पासवर्ड डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, री इंटर मोबाइल नंबर डालना है यानी कि सेम टू सेम। उसके बाद जो ये कैप्चर आपको दिख रहा होगा ये आपको फिलअप करना है, आपका अलग आ रहा होगा। उसके बाद जो है रजिस्टर पे जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है ईमेल पे जो है एक ओटीपी भेजा जाएगा और उस ओटीपी के आप जो है देके वहाँ पे जो है कंफर्म करोगे तो आपका जो है रजिस्टर हो जाओगे। उसके बाद जो है स्टेप बाय स्टेप में जो है सारा डिटेल जो है बेसिक डिटेल भरोगे, जिसमें जो है आपका जो है फोटोकॉपी होना चाहिए, जिसमें जो है टेंथ का फोटोकॉपी होना चाहिए, ट्वेल्थ का फोटोकॉपी होना चाहिए, मार्कशीट का। उसके बाद जो है आपका जो है आधार कार्ड होना चाहिए, साथ में जो है पैन कार्ड है तो वो भी होना चाहिए, सा, साथ में एक, एक जो है बैंक अकाउंट आपके पास में होना चाहिए, तभी जो है आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और सभी का जो है एडमिशन के समय में आपके पास में जो है सभी डॉक्यूमेंट जो है फोटो कॉपी किया होना चाहिए, पासपोर्ट साइज में जो है फोटो होना चाहिए स्कैन किया हुआ, और ये जो है दस के बी से लेके बीस के बी तक के बीच में जो है होना चाहिए, सिग्नेचर स्कैन किया हुआ होना चाहिए, किसी कैटेगरी से आ रहे हैं S C S T O B C, इसका भी जो है आपके पास में डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। उसके बाद जो है आप जो है स्टेप बाय स्टेप में ऐसे ही रजिस्ट्रेशन जो है आपको कर लेना है। तो इससे रिलेटेड और भी कोई सवाल है या फिर कोई कंफ्यूजन है, आप अब अगर रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पा रहे हैं तो डायरेक्ट आप हमें Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो हम डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। बाकी जो है पीजी रजिस्ट्रेशन जो है एनसीवेब के लिए यहाँ पे जो है दिया हुआ है प्रोसेस, तो यहाँ जो है देख सकते हो पोस्ट ग्रेजुएट का एडमिशन का, तो यहाँ से आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हो। आपको मैं बता दूं कि अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में दो ही कोर्सेज जो है एनसीवेब करवाती है, एक जो है बीए प्रोग्राम और दूसरा जो है बीकॉम प्रोग्राम। तो आपको जो है ये ध्यान रखना है। यहाँ पे भी जो है पीजी एडमिशन के लिए भी जो है सेम प्रोसेस है। यहाँ पे न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पे आपको जो है क्लिक करना है। यहाँ पे जाके आपको जो है सारा बेसिक डिटेल फिलअप करना है, जिसमें जो है आपको जो है ईमेल आईडी डालना है, फिर जो है कंफर्म ईमेल आईडी यानी कि सेम डालना है। उसके बाद जो है आपको मोबाइल नंबर डालना है, बेसिक डिटेल सब जो है पासवर्ड क्रिएट करना है। उसके बाद जो है आपको लास्ट में जो है father's name, middle name, last name, ये सब जो है आपको डालना है। पहले जो भी नाम में यही ध्यान रखिए कि जो भी आपका जो है एजुकेशनल डॉक्यूमेंट पे नाम है वही नाम आपको जो है डालना है। तो इसी प्रकार से आपको जो है फिलअप कर देना है, तो आपका भी जो है रजिस्टर हो जाएंगे। उसके बाद जो है बैक टू बैक आके जो है आपको जो है लॉगिन करके अपना जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म को जो है कंप्लीट करना है। तो इसी प्रकार से आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना है। बाकी इससे रिलेटेड कोई और भी कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें जो है कमेंट करके या फिर डायरेक्ट जो है Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो 25 जून से पहले पहले जो है आप जो है 25 जुलाई से पहले पहले आप जो है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज का, और अगर जो है आप पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप जो है 30 जून से पहले पहले अपना रजिस्ट्रेशन जो है जरूर कर ले। बाकी और भी कोई सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।